FastAPI में पाथ पैरामीटर तो आपने सीख लिया ना, अब चलते हैं यूज़र्स को पाथ के अंदर कैसे ऐड किया जाता है। बड़ा ही सिंपल है, सेम उसी स्ट्रेटजी को हम अपनाएंगे। स्क्रीन पे चलते हैं। यहाँ पे देखें कि हम यहाँ पे नंबर सिक्स फोल्डर बनाते हैं और यहाँ पे इसको कह देते हैं यूज़र्स पाथ, ताकि हमें पाथ पैरामीटर से अपडेटेड इन्फॉर्मेशन जो है वहाँ पे ले जाएं हम। स्टेप बाय स्टेप आप सीखें। मैं यहाँ पे इसको पेस्ट करता हूँ और सेम उसी चीज़ को कॉपी करके मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। आई गो बैक here और सी डी ज़ीरो सिक्स करके मैं यहाँ पे अपना यूवीकॉन के साथ अपनी ऐप को लोड करता हूँ। लोड करने के बाद ये मेरे पास लिंक ओपन हो गया, ठीक है। एंड इसके अंदर अब हम चेंज करने वाले हैं इस मेन ऐप के अंदर, और आप देखेंगे कि हमने जिस तरीके से अपने राउट्स के अंदर आइटम्स और आइटम आईडी ऐड की थी, इसी तरीके से यूज़र्स और यूज़र आईडी यहाँ पे हमने ऐड की थी। अब अगर आप गौर करें कि हमने यहाँ पे यूज़र्स का ऐड किया था, this will list all the users, हमने ये लिख दिया था, और इसी तरीके से हमने इसके बाद यहाँ पे यूज़र आईडी लिख दी थी। हम एक चीज़ यहाँ पे एक और ऐड कर सकते हैं कि यहाँ पे अगर मैं लिखूँ ऐप डॉट गेट गेट, इसके अंदर हम लिख देते हैं स्लैश यूज़र्स स्लैश मी, ठीक है। जब आप ये लिखेंगे यूज़र स्लैश मी, तो इसके अंदर आपके पास this route will return the current user, ठीक है। तो ये राउट आपका करंट यूज़र जो है उसको रिटर्न करेगा। फॉर एग्जांपल मैं अपनी यहाँ पे जाता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ यूज़र्स स्लैश मी मैं लिखता हूँ, तो ये मेरे पास आ जाएगा this route will return the current user. मैं अब यहाँ पे लिखता हूँ कि हमारे पास this route will return the current user, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे लिखूँ अम्मार, ये मेरे पास एरर दे रहा है। Let's see ये एरर क्यों आ रही है हमारे पास। हमारे पास यहाँ पे यूज़र आई सी, हम यहाँ पे यूज़र आईडी जो है इसको स्ट्रिंग अगर करें, ठीक है, because user name जो है वो बेसिकली स्ट्रिंग हो सकता है या आईडी स्ट्रिंग हो सकती है। मैं यहाँ पे अम्मार लिख के इसको एंटर करता हूँ। Now you see कि मेरा नाम अम्मार है और यहाँ पे ये वाला यूज़र चल रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी कोई यूज़र के आगे आप जब लॉगिन होंगे, जब एक वेब ऐप बनाई जाएगी, तो इसके बाद जो भी यूज़र होगा वो यहाँ पे रिटर्न हो जाएगा, ठीक है। अगर यूज़र अकाउंट वहाँ पे किसी का है तुफैल के नाम से, then it will run Tufail, और अगर कोई और यूज़र अकाउंट होगा then it will run a different user account, ठीक है। सो सेम वही चीज़, सेम वही एनालॉजी, राउट और पाथ आपका डिफरेंट हो जाएगा, ठीक है। अब यही चीज़ हम स्वैगर डॉक्स के अंदर चेक करते हैं। मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ Here you can see actually कि आपके डिफरेंट किस्म के पाथ सेट हैं। ये आपके पास रूट है, ये पोस्ट रूट है, और फिर आपके पास गेट रिक्वेस्ट हैं, यानी कि आइटम्स हैं, आइटम्स की आईडी है। यहाँ पे आप कोई भी आइटम की आईडी लिखें, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ट्राई it out पे क्लिक करता हूँ, स्ट्रिंग यहाँ पे आ, उन्होंने बोला है लिखनी है, मैं यहाँ पे फोर्टी फाइव लिख के एग्जीक्यूट करता हूँ and it will execute that, क्योंकि ये स्ट्रिंग आ रही है हमारे पास, ठीक है। और अगर मैं इसी तरीके से देखूँ तो ये सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो गई है। यूज़र गेट यूज़र्स की ये लिस्ट आ जाएगी, मी के अंदर आप वही चीज़ आएगी जो आपके पास चल रही होगी। यूज़र आईडी, मैं यहाँ पे कोई भी यूज़र आईडी यहाँ पे अगर मैं लिखूँगा then I can actually execute this command from Swagger documents. और अगर आप चेक करें यहाँ पे यूज़र आईडी मेरे पास अम्मार के नाम से मैं लिखता हूँ, मैं इसको एग्जीक्यूट करूँगा, it's working fine. अब क्या हुआ, ये वाली एक रिक्वेस्ट गई है और रिक्वेस्ट का यू आर एल ये है and then at the end respond हमारे पास ये है। एंड इस तरीके से आपका बैक एंड काम करता है। बेसिकली फ्रंट एंड ने रिक्वेस्ट भेजी बैक एंड को कि हमारे पास इसकी इन्फॉर्मेशन दो, एंड then उसने वो इन्फॉर्मेशन रिक्वेस्टेड you R L के ऊपर प्रिंट करके इस तरीके से दे दी, ठीक है। सो बैक एंड ने इन्फॉर्मेशन भेजी फ्रंट एंड की तरफ and this is how the A P I works. A P I क्या होता है? एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस, जो फ्रंट एंड को बैक एंड के साथ जोड़ता है, ठीक है। पिछले लेक्चर्स के अंदर इस पर हमने अच्छी खासी जो है वो बात भी की है। एंड now अगर मैं यहाँ पे कोई भी नाम चेंज करता हूँ, मैं यहाँ पे फिफ्टी फोर अगर लिखता हूँ और मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ, you will see कि हमारे पास ये फिफ्टी फोर जो है वो यूज़र की आईडी है और ये स्ट्रिंग के अंदर आ चुका है। अगर मैं यहाँ पे स्ट्रिंग के बजाय इंटीजर लिखता हूँ, जस्ट फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ I N T, control S करता हूँ। अब मैं स्वैगर डॉक्यूमेंट्स को रिफ़्रेश करता हूँ। रिफ़्रेश करने के बाद मैं यूज़र की जो आईडी है यहाँ पे मैं लिखता हूँ Ammar and then I press execute. अब आप देखें, please correct the following validation errors and try again, value must be an integer. तो इस तरीके से स्वैगर डॉक्यूमेंट आपको बताता है कि कौन सी आपके पास एरर है। अब मेरी यहाँ पे आईडी आएगी which can be any integer, ठीक है, and this is how it works. So आपको ये खुद से रूल सेट करना पड़ते हैं कि आपने कौन सी आईडी रखनी है, किस किस्म का रूल रखना है कि आपके पास करैक्टर भी हो, यूज़र आईडी में अंडरस्कोर भी चल सकती, स्पेस नहीं चल सकती, डैश नहीं चल सकती, whatever you want to do. And this is how you can do the, your users path parameter inside your web app. I know कि ये बहुत एक important task है to develop a nice front end and back end development of web app, या आप फुल स्टैक ऐप की बात जब करते हैं तो इसके लिए थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है। आज की असाइनमेंट आपकी ये है कि पाथ पैरामीटर्स को खुद से ट्राई करें, और एक छोटी सी असाइनमेंट ये है कि इंटीजर या स्ट्रिंग की बजाय अगर मैं दोनों को यहाँ पे लिखना चाहता हूँ if condition के साथ, how I can do that. ये आपकी छोटी सी असाइनमेंट है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। ख्याल रखें, नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं मिलता हूँ, जाइएगा मत। पूरी की पूरी प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है और आपको मेरी राइट या लेफ्ट साइड के ऊपर भी नजर आ रही होगी और ऊपर आई बटन के अंदर भी। See you in the next one.